है गाइज नमस्ते वेलकम बैक तो मैं चैनल अलिशा स्वाशन ट्रिक्स वाधिनो इस इस मी अलिशा आज में फिर से आ गई हुआ आप लोग के पास एक नया प्रोड़क्त के रिव्यू लेके येस आज का प्रोड़क्त जिसका रिव्यू में करने वाल हूँ ये इस वाले होई तो मैंने पास ये जो नया लौंच के या है गाटिशा सिरम मांस्क आप लोग देख सकते हो है ये मार्केट में भी अवेलावेल है इसका रिव्यू में आज देने वाली हूँ जस्बिकास मुझे बहुत पसंद आ रहा है that's why and मैंने इसका तीनों ही पैकेट लिया था इसका बहुत सारा वेरियंट है लेकिन मैंने तीनों पैकेट यूज किया एक अपका लेमन जो योलो में आता है देख सकते हो सेकेट अपना पिंक वाला and थर्ड अपका सकाई बलू वाला so यह तीनों का यह वोर्क अलग है जो योलो वाला है वो है दल स्कीन के लिए and sensitive skin के लिए obviously and dullness और brightness के लिए बहुत ही अच्छा है इस वन योलो जो लेमन है second one जो है यह है आपका pure glowing skin के लिए so आप अगर glowing skin चाहते हो तो यह इस वन बहुत अच्छा है and sky वाला जो है मेरे पास अभी वो पैकेट नहीं है लेकिन वो है pure hydrate करने वाला मतब आपका skin hydrate करने के लिए sky blue pink आपका glowing के लिए and yellow lemon जो है वो brightness and dullness को हटाने के लिए and आपका skin जो है वो उभरता हुआ है जुन्दर जो है beauty जो है वो आएगा इसलिए तो मैं आपको प्रोड़क्टर रिव्यू तो बताऊंगी कैसे यूज काना है वो भी मैं बताऊंगी तो उससे पहले में यह लवाला है दिखाती हो आपको garnier lemon का so this one यह है garnier ski natural का आप लोग देख सकते हो and this is serum mask with light complete so आप लोग इधर लिखा हुआ है देख सकते हो and इसका जो है super hydrating and brightening इसमें यह भी लिखा हुआ है super hydrating and brightening tissue paper या mask बोल सकते हो yes obviously यह mask है and इसको इसके अंदर जो product है वो मैं बताऊंगी वो है सिर्फ lemon जो बहुत ही अच्छा होता है हमारी स्कीन के लिए हमारी स्कैल्प के लिए obviously and उसके बाद vitamin C है and उसके बाद आपके जो पास है वो है hyalocloric acid मतलब lemon vitamin C and hyalocloric acid जो है यह तीनों चीज मिलके यह mask ready किया है फूरा and मुझे बहुत पसंदा है that's why मैं review करने जा रही हूँ and फिर उसके बाद यह जो mask है यह आपका मतलब यह mask अगर आप वीक में एक बर लगाते हो तो पूरे वीक में लगाने का ज़रूरती नहीं है so वीक में एक बर लगाने के लिए आप यह mask ज़रूर यूज कर सकते हो and पूरा वीक अपका skin जो है वगदम थोड़ा से serum वाला feel oily वाला feel थोड़ा से brightness डलने से बहट जाएगा brightness भी आएगा yes so यह mask इतना ज़रूरी भी है and अच्छा भी है and second यह mask यह भी बोल रहा है कि dermatological tested भी है and यह sensitive skin के लिए भी है तो आप लोग use कर सकते हो and देख भी सकते हो बहुत अच्छा feel होगा obviously feel अच्छा होगा and इसका result भी कैसा आता है मैं आपको दिखाऊंगी जरूर तो इसके बाद इसके पीछे जो portion से उसमें लि and उसके बाद इसमें लिखा हुआ है how to use तो पहले यह mask को कट करके अपको सिफ लगाना होगा step 1,2,3,4 करके है step 1 में अपको सिफ लगाना होगा दो लेयर है इसका एक white एक sky blue तो white को अपको लगा होगे face के उपर sky blue के हटाना होगा and वो जो white portions है उसको आप इसमें लिखा हु तक आप यह mask को रखो 30 मिर्च के बाद जब आप mask को हटाओगे उसको वर्ष मत करना उसको सिर्फ अपको रब करो थी धीरे धीरे से अपके skin पूरा एकदम skin पे वो joil है वो लगाओ फिर उसके बाद सोजाओ and मैं बोलूंगे कि आप रात में इसको यूज करो तो बहुत अ करते हो तो and सुबह सो आपको अच्छा वाला फील आएगा ओविसली आपको स्कीन पूरा नाइट आपको मिल रहा है और ब्राइटनेश जो है वो जादा जादा उबर के आएगा so आप इसको रात में उसका से से और फोर स्टेप यह है इसको थोरा सा इसको मसाज करके सोजा बस और कुछ नहीं करना है इसके अंदर यहीं लिखा हुआ है और कुछ नहीं है और यह मास्क ऐसे यूस किया जाता है मैं आपको बताऊंगी इसका रिजल्ट भी कैसा है वह भी मैं आपको बताने वाल हूँ तो वीडियो पूरा देखना देखने के बाद आप खुद बोल इसका पाकेट देख सकते हूं और इसको हमें कट करना हूँ यह पहुत ओईली है और बहुत वेटेट है यह चिप चिपा हुआ है एकदम यह फोल्ट पे आया है ऐसे फोल्ट पे आता है तो इसको खोलना होगा पहले में बदात तो यह है तो देख सकते हैं गैस का दो पार्ट इसका दो पार्ट इधर ब्लू है दो छैली तो पहले है पको इड़्े यह वो अब स्वीड मेर्हों रखना होगा इतना बड़ा है कि पुराप का फेस कवर हो जाएगा अच्छी तरह शिद्दू अब 30 मिट्स के लिए आप से पूरा रिलाक्स करो और मैं अभी और बात नहीं कर रही हूं अब 30 मिट्स के बाद आपको रिजाद दिखा दी